खुद पर हो विश्वास और मन में हो आस्ता फिर कितनी भी आ जाए जीवन में मुश्किले मिल ही जाता है रास्ता इसी एक positive thought के साथ आज का session आगे बाड़ाते हुए differentiation जो exercise 1.1 देख रहे है वो start करते है बच्चो तो ये आज के problems समझने के लिए आपको laws of logarithms आना बहुत जरूरी है तो just recall करते है laws of logarithms क्या है तो बच्चो यम इंटू यन यम एंड यन आटू positive numbers उनका अगर multiplication करेंगे और उसी के उपर log apply करेंगे तो ये क्या बनता है ये log of यम इंटू यन बनता है बच्चो log of यम प्लस log of यन यानि कि multiplication of number पर log apply करेंगे तो addition of two log हो बन जाता है यम अपॉन यन division of numbers के उपर अगर log apply करेंगे तो आप easily बता सकते हो मुझे कि multiplication पर apply करने के बाद अगर addition of log होता है तो log division of numbers के उपर apply करेंगे तो subtraction of log होगा log of यम माइनस log of यन यतना तो आप दिमाख चला सकते हो आपका यम raise to यन के उपर अगर log apply करेंगे तो ये जो सर के उपर यन रहता है वो यन आगे आ जाता है उसको log of exponent कहा जाता है तो ये बनता है यन into log of यम ओके तो ये three laws of logarithms log of product, log of question and log of exponent इतने हमें पता होने चाहिए क्योंकि इसका use ये आज के problems में होने वाला है बच्चों तो let us start with the sum problem आज पहला problem देखने जा रहा है problem है log of tan cube x into sin raise to 4x into x square plus 7 the whole bracket raise to 7 okay इतना बड़ा problem है अगर इसको directly solve करने जाएंगे तो आपको भी पता है ये मुश्किल हो जाएगा पहले तो इसको y equal to मैं consider करना चाहूंगा y equal to consider करने के बाद अगर मैंने directly differentiate करना चाहां तो इस पूरे function को मुझे f of x कहना पड़ेगा तो ये बनेगा log of f of x फिर log of f of x का derivative कैसे निकालते आपको पता है 1 upon f of x और फिर multiply करते d dx of f of x से लेकि अगर वो चीज हम यहाँ पर apply करेंगे तो ये difficult बनेगा तो ये simple कैसे बने इसके लिए मैं आपको simple सा तरीका बताऊंगा अभी मैंने बताया आपको multiplication की उपर अगर log apply करेंगे तो addition of logarithm होता है तो यहाँ पर मैं log of tan cube x फिर into है तो plus log of sin raise to 4x into है तो plus log of x square plus 7 the whole bracket raise to 7 इस तरह से लिख सकता हूँ यहाँ पर ये लिखने के बाद log of exponent भी बताया था मैंने जो raise to power होता है आगे आता है क्यूंकि tan cube x का मतलब tan x whole bracket cube होता है बच्चो तो 3 आगे आ जाएगा यह बनेगा log of tan x log of tan x फ्लस यह 4 आगे आ जाएगा sin raise to 4 x का मतलब sin x raise to 4 है तो 4 आगे आ जाएगा यह बनेगा log of sin x फ्लस यह 7 भी आगे आएगा तो यह बनेगा log of x square plus 7 ओके इतना लिखने के बाद is equal to y equal to यह बन गया है मरे लिए यह problem था अभी simplify करके मेरे पास यह problem बन गया है अभी यह तीनों term की addition दिखाई दे रहे हैं याने की differentiate करते वक्त हमें use करना पड़ेगा addition root यह तो पक्का है कि हर एक function composite function है इसको differentiate करने का तरीका हम पीछले कुछ वीडियो से देख रहे हैं तो differentiate with respective x तो बोल दिया है मैंने y का derivative with respective x क्या हो सकता है dy by dx equal to sin अभी आप बताओ मुझे 3 time log of tan x है 3 log के साथ है log of tan x के साथ तो 3 इधर ही रहेगा 3 अगर अकेला मिलता है मुझे तो 3 का derivative मैं 0 लिख देता लेकिन इसके साथ है function के साथ तो वैसे ही रहेगा अब इस function का derivative निकालना है तो log of tan x यानि की log of x की तरह जिस तरह से log x का derivative 1 upon x होता है log of tan x का derivative में लिखूंगा 1 upon tan x ओके लेकिन आपको भी पता है derivative complete नहीं हुआ है ddx बाकि है किस चीज़ का ddx बाकि है tan x का तो यहाँ पर ddx आप tan x लिखना है ddx आप क्या लिखना है बच्चो tan x आप directly भी लिख सकते हो tan x का derivative क्या है plus फिर 4 into log of sin x है यहाँ पर तो यहाँ पर में 4 तो ऐसे ही लिख देता हूँ क्यूंकि log of sin x के साथ है constant तो log of sin x का initial derivative क्या होगा 1 upon sin x होगा log x का जिस तरह से derivative आता है न वसी तरह से 1 upon sin x लिखा लेकिन फिर भी आपको पता है derivative complete नहीं हुआ है आपको इस समझ में आना चाहिए कि derivative complete हुआ है कि ने तो sin x का derivative बाकि होता है plus यहाँ पर 7 into है तो यह 7 तो वेसे ही रहेगा अब log of x square plus 7 का derivative कैसे निकालेंगे हम 1 upon x square plus 7 होगा फिर भी हमें पता है कि ddx तो बाकि है x square plus 7 का derivative बाकि है तो अभी थोड़ा rearrange करेंगे और finalize करेंगे वो 3 into 1 upon tan x का मतलब क्या होता है सभी को पता है cortex 1 upon tan x का reciprocal तो tan x ddx अब tan x भी हमें पता है 6 square x plus sign डाल दिया मैंने 4 to as it is है 1 upon sin x को मैं 1 upon sin x ही रखता हूँ बाद में देखेंगे फिर sin x का derivative क्या होगा cos x, sin x standard है final way ही होग जाएगा 7 into याने कि 7 upon यहाँ पर मैं x square plus 7 लिखूँगा फिर bracket में बोलो x square का derivative कितना आता है 2x और 7 का derivative आता है 0 थोड़ा finalize करती है वक्त किसे answer लिखेंगे यहाँ पर मैं last step लिखता हूँ this is equal to पहला तो term है 3 cortex into 6 square x plus 4 है फिर cos x upon sin x का मतलब क्या होता है बच्चो cos x upon sin x होता है cortex और फिर plus करेंगे 7 to 0 कितना होगा 14 x 14 x plus 14 x divided by कितना है x square plus 7 आगे भी लिख सकते हो ओके this is your dy by dx तो यह problem है यहाँ पर multiplication दिखाए देता है और log apply करना था तो यहाँ पर directly differentiate करने से अच्छा है कि पहले इसको simplify कर लो फिर differentiate करो तो यह अच्छा तरीका है differentiate करने का इसी के साथ एक और problem में बताना चाहूंगा इसी के उपर तो आप judge कर सते हो क्या करना है और क्या नहीं करना है तो problem लिखूंगा मैं यहाँ पर log of square root of 1 minus cos 3x divided by 1 plus cos 3x exercise 1.1 का ही problem है बच्चो तो इसको मैं differentiate करना चाहूंगा तो अभी आप थोड़ा सोचो और मुझे बताओ क्या कर सकते हैं यहाँ पर तो यहाँ पर y equal to तो मैंने consider किया है अब बोलोगे आप directly differentiate कर दो सर इसको यफापेक्स मानो log of यफापेक्स बन जाएगा फिर इसका derivative निकालो ऐसे नहीं करूंगा बच्चो मैं इसको थोड़ा simple बनाते है simple बनाने का तरीका क्या है अगर आपको याद हो तो यह दो formulas मुझे बताओ 1 minus cos 2 theta का formula क्या होता है and 1 plus cos 2 theta का formula क्या होता है 1 minus cos 2 theta equal to यह होता है बच्चो 2 sin square theta and 1 plus cos 2 theta का formula क्या होता है 2 cos square theta यह दो formulas है multiple angle में मैंने बताई होई तो is equal to log of square root of आप बोलोगे यह 1 minus cos 3x से यह तो 1 minus cos 2 theta है अगर 1 minus cos 2 theta is equal to 2 sin square theta बन सकता है तो 1 minus cos 3x क्या बन सकता है बच्चो 2 sin square 3x by 2 बन सकता है 1 minus cos 3x को मैंने क्या लेका 2 sin square 3x by 2 यानि कि इस angle का divide by 2 क्योंकि यहाँ पर 2 theta का half यह angle theta आया है उसी का यूज़ करके उसी तरह से 1 plus cos 3x को मैं 2 cos square 3x by 2 लिक सकता हो इस तरह से यह दो formulas मैंने यूज़ किये multiple angle की यहाँ पर 2 and 2 will get cancelled log of बनेगा square root of यह sin square 3x by 2 cos square 3x by 2 का मतलब होगा tan square 3x by 2 कितना अच्छा है ना so this is equal to क्या हो सकता है बच्चो log of square root of tan square 3x by 2 का मतलब होता है square निकल जाएगा तो square root भी निकल जाएगा यह रहेगा सिर्फ tan of 3x by 2 यह बन गया y equal to log of tan 3x by 2 ओके सोचो अगर यहाँ पर ही मैं differentiate करता तो problem simple होता या difficult बनता यह difficult बनता अभी यह simplify कर दिया अब this is the situation at which we can differentiate easily अब यहाँ पर हम differentiate करना बहुती आसान हो जाएगा यहाँ पर हमें तो यहाँ पर मैं लिखूंगा differentiate with respect to x यहाँ पर मैं differentiate with respect to x लिखता हूँ y का derivative with respect to x आपको भी पता है क्या होता है dy by dx equal to sin अब log of tan 3x by 2 यह किस तरह का function दिखाए देता है आपको log of yap hop x की तरह यहाँ yap hop x का roll कोन कर रहा है tan of 3x by 2 कर रहा है तो log of tan of 3x by 2 का initial derivative क्या आएगा 1 upon tan 3x by 2 आएगा फिर भी ddx अभी बाकी है ddx किस चीज़ का बाकी है आप ही बता सकते हो मुझे tan of 3x by 2 का ddx बाकी है अब बताओ एक चीज़ tan 3x by 2 standard है कि composite है standard and composite का difference आपको पता होना चाहिए मैंने पहले वीडियो में जो बताए थे derivatives आप standard function के formulas बताया थे और standard function अगर हो तो there is no problem बगद composite हो तो उसको differentiate करने का अलग तरीका होता है ओके so 1 upon tan 3x by 2 as it is रखता हो एक मिनिट के लिए में tan up 3x by 2 फिर tan 3x by 2 10x का derivative जीशतर सेक square x होता है इसका derivative क्या होगा बच्चो सेक square 3x by 2 होगा 6 square 3x by 2 होगा derivative पूरा होगा क्या नहीं तो ddx कब पूरा होगा ddx अगर मैं मैं इस angle का निकालूंगा 3x by 2 का तब पूरा होगा कियोंकि tan 3x by 2 का derivative तो सेक स्क्वियर 3x by 2 लिखा था लेकिं यह 3x by 2 का भी derivative निकालना बाकि यह समझ लो तो इस इस एक्वल टू अब 1 upon 10 10 of 3x by 2 को में कॉट टाप 3x by 2 लिखता हो कॉट टाप 3x by 2 ओके रेसी प्रोकुल करके यह क्या है सेक स्क्वियर 3x by 2 ओके यह 3x by 2 का derivative 3 by 2 तो constant है बच्चो x का derivative कितना आता है 1 अगर आप चाहो तो इसको थोड़ा simplify और कर सकते हो कैसे यह 3 by 2 पहले लिख लेता हो में कॉट 3x by 2 का मतलब होता है कॉस 3x by 2 divided by sin 3x by 2 multiplied by सेक स्क्वियर 3x by 2 का मतलब होता है 1 upon cos square 3x by 2 ओके इतना करने के बाद 1 cos 3x by 2 1 cos 3x by 2 cancel हो जाएगा उपर तो क्या है 3 into 1 into 1 that is 3 ओके अब मुझे बताओ 2 sin 3x by 2 into cos 3x by 2 क्या होगा जैसे आपको पता है 2 sin theta by 2 into cos theta by 2 क्या होता है sin theta होता है तो यह क्या हो सकता है sin up 3x यह क्या होगा sin up 3x होगा तो sin 3x को अगर ओपर ले लिया मैंने तो इसको मैं 3 into क्या लिख सकता हो cos 3x इस तरह से लिख सकता हो ओके यह बन गया मेरा second problem 3 cos 3x आप भी देख सकते हो कि कितना simple बन जाता है simplification करने के बाद यह problem ओके तो आगे चलते हैं और आगे का एक और problem देखते हैं ओके तो problem नमबर 3 है log of sake of 3x plus tan of 3x ओके देखेंगे हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर हम पहला तो problem है log of sake 3x plus tan of 3x problem लिखा है मैंने y equal to लिखता हो अब क्या होगा इसका start अभी यहाँ पर addition of two terms है उसी के उपर log अपला है तो आप यहाँ पर सोचना मत कि ym plus yn के उपर log अपला है किया तो log ym into log yn होगा ऐसा नहीं होता है ओकी addition है यही हमारे लिए यह फॉपक्स होगा बच्चों यहाँ simplify मत करो यहाँ क्या करो फिर differentiate करो directly ओके यहाँ कुछ नहीं करने की ज़रूद differentiate करो तो फिर यहाँ पर बनेगा यह dy by dx equal to पहले तो मुझे बताओ यह पूरा फंक्षन अगर यह फॉपक्स है तो वन अपॉपक्स यहाँ पर यह बनेगा वन अपॉपक्स प्लस टैना थी एक्स बनेगा ओके फिर आपको पता है कि डी डी एक्स तो बाकी है डी डी एक्स तो पूरा नहीं हुआ है किस चीज का डी डी एक्स बाकी है सेक आप 3 एक्स प्लस टैना थी एक्स ओके तो यह addition इन दोनों का differentiation मुझे करना है so this is equal to 1 upon सेक आप 3 एक्स प्लस टैना थी एक्स तो मैंने लिखा है अब पूरा ब्रैकेट डालता हूं मैं अब बोलो सेक 3 एक्स प्लस टैन 3 एक्स का अगर डेरिविटिव निकालना है तो सोचो addition रूल तो यूज होगा पहले तो इसका डेरिविटिव क्या होगा जिस तरह सेक एक्स का डेरिविटिव क्या होता है सेक एक्स इंटू टैन एक्स उसी तरह से पहले इसका डेरिविटिव आएगा बच्चो सेक 3 एक्स इंटू टैन 3 एक्स ओके लेकिन फिर भी हमें पता है कि डीडी एक्स तो पूरा नहीं हुआ है डीडी एक्स की ची 3x का derivative क्या आएगा, वो आएगा, 6 square 3x आएगा, वरबर है, लेकिन यहाँ पर भी पूरा derivative नहीं हुआ, लेकिन क्योंकि यह 10x नहीं है, 10 3x है, तो 10 3x में से 3x का derivative निकालना बाकि है, तो ddx अब क्या लिखूंगा मैं, 3x, ओके, तो 3x multiply कर दिया, bracket भी complete कर दिया, so this is 1 upon sec of 3x plus 10 of 3x, तो लिखा है मैंने, ओके, यहाँ पर bracket डाल देता हूँ, मैं sec of 3x into 10 of 3x, plus sign दे दिया मैंने, 3x का derivative, sorry, 3x का derivative कितना होता है, 3 plus, यहाँ पर भी sec square 3x लिखा मैंने, into 3x का derivative होता है, 3 bracket में लिखा है मैंने, अब थोड़ा सोचो, इस bracket में से, जो भी कुछ common आएगा, उसको common ले लो, तो क्या बन रहता है, और क्या होता है, आगे देखते हैं, यहाँ पर अगर मैं, is equal to, जगा कम होने के वज़े से, मैं थोड़ा, यहाँ पर adjust कर लेता हूँ, 1 upon sec of 3x, 3 है, यहाँ पर 3 है, 3 common ले सकते हैं, यहाँ पर sec 3x है, यहाँ पर sec square 3x है, so sec of 3x common ले सकते हैं, तो bracket में बच्चेगा, क्या? जो bracket में बच्चेगा, उब बताओ मुझे, यह bracket में मुझे लगता है, तैन of 3x रहेगा, प्लस सेक स्क्वियर 3X में से क्या रहेगा बच्चो सेक आप 3X रहेगा तो यहाँ पर मैं लिखूंगा सेक आप 3X अब यहाँ पर देखो आप यह वाली टर्म और यह वाली टर्म तो से में दोनों हो जाएंगी कैंसल तो अंसर रहेगा 3 सेक आप 3X 3 sec of 3x देखो क्या magic है किस तरह से simple answer आ जाता है इसको differentiate करने के बाद 3 sec of 3x ये बन गया मेरा final answer तो ये problem आप easily solve कर सेथे हो इस तरह से sec 3x plus 10 3x से तो cosec 3x minus cot of 3x भी आएगा उसका भी answer हम easily find out कर सेथे तो के इसी तरह के कुछ problem के साथ फिर से मैं जल्दी ही आज़िर होंगा तब तक के लिए stay connected with Boraday Mass Academy and stay home stay safe क्यूंकि करोना को हराना है जीतेगा हिंडिया जाहिंग